हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC wifi study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। आज इस क्लास में हमने आप सभी के लिए 25 प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले CCC exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें और आप सभी अपने रेगुलर मॉक टेस्ट करते रहें। मॉक टेस्ट आप सभी www.cccwifistudy.com पर कर सकते हैं। जिन बच्चों को ई बुक की आवश्यकता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी ई बुक का लिंक दिया गया है, जहां से आप सभी ई बुक भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है। यहां पर बताना है आप सभी को वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार कब किया गया। वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार कब किया गया, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन पहला, 1904 में वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार किया गया। अगर आपसे सवाल करें कंप्यूटर के फर्स्ट जनरेशन में किस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ, तो आंसर होगा वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल हुआ फर्स्ट जनरेशन में। ISP अपने आप में एक दूसरे से किसके द्वारा जुड़े होते हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ISP का मतलब होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर अपने आप में एक दूसरे से किसके द्वारा जुड़े होते हैं? NAP यानी कि network access point, DSL, ISDN, NIC। यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, NAP, network access point. पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर कौन सा है? आपको बताना है फर्स्ट ग्राफिकल वेब ब्राउजर कौन सा है। फर्स्ट ग्राफिकल वेब ब्राउजर की अगर बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? मोजाइक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला। ठीक है, फर्स्ट ग्राफिकल वेब ब्राउजर आपका मोजाइक हो जाएगा। अगर केवल यही पूछें कि पहला वेब ब्राउजर कौन सा है, फर्स्ट वेब ब्राउजर की बात करें तो आंसर हो जाएगा WWW यानी कि world wide web. Umang application किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? उमंग एप्लीकेशन किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया, किस मिनिस्ट्री द्वारा लॉन्च किया गया? उमंग का मतलब क्या होता है? Unified mobile application for new age governance. और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? Ministry of electronics and IT, option number पहला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। CDRW क्या है? What is CDRW? यहाँ पर आप लोग आंसर बताएंगे CDRW क्या है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? लिख सकते हैं, लिख और पढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं और दोबारा लिख सकते हैं, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। देखो CD का मतलब compact disc RW rewritable, compact disk rewritable आपका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हो जाएगा। पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, दोबारा लिख सकते हैं। फेसबुक के फाउंडर कौन है? Who is the founder of the Facebook? Facebook के फाउंडर आपको बताने हैं।
आंसर हो जाएगा ऑप्शन पहला, मार्क जुकरबर्ग फेसबुक के फाउंडर हैं, तो मार्क जुकरबर्ग आपका सही जवाब होगा। माउस की स्क्रॉल प्रॉपर्टी को निर्धारित किया जा सकता है, मीन्स माउस की स्क्रॉल प्रॉपर्टी को आप निर्धारित कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। क्या होगा इसमें आपका राइट आंसर? तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, यहाँ पर क्या होगा, हाँ किसी भी समय आप कर सकते हैं, सी ऑप्शन हो जाएगा। एक डिवाइस जो सीपीयू से नहीं जुड़ी होती है उसे आप क्या बोलते हैं? Landline device, online device, offline device, उपरोक्त में से कोई नहीं। सी, ठीक है, ऑफलाइन डिवाइस, ऑफलाइन डिवाइस यहाँ पर सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। टेलीफोन सिस्टम को निर्धारित किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर यहाँ क्वेश्चन नंबर 9 में आपको बताना है, टेलीफोन सिस्टम को निर्धारित किया जा सकता है। अब क्या होगा इसमें सही जवाब? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, डुप्लेक्स एंड सिमेट्रिकल, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा डुप्लेक्स एंड सिमेट्रिकल। अक्षरों का केस चेंज यानी कि बदलने के लिए हम MS power point में प्रयोग करेंगे। अक्षरों का केस बदलने के लिए MS power point में क्या यूज करोगे, क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करोगे? Control P, control shift, shift F3 या शिफ्ट F2। तो यहाँ पर हो जाएगा सी, शिफ्ट के साथ में F3 press करना होता है, यानी कि शिफ्ट F3 से हम केस को चेंज कर सकते हैं, मीन्स अपर केस से लोअर केस, लोअर केस से सेंटेंस केस, ऐसे करके केस को हम चेंज कर सकते हैं शिफ्ट F3 press करके। व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं, मैक्सिमम कितने मेंबर्स हो सकते हैं? तो आंसर हो जाएगा 256, ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट हो जाएगा। एक लाइट पेन पॉइंटिंग डिवाइस है, ऑप्टिकल स्कैनर है, मैग्नेटिक इंक का प्रयोग करता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। एक लाइट पेन क्या है? एक पॉइंटिंग डिवाइस है, ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, एक पॉइंटिंग डिवाइस है। लिब्रेऑफिस राइटर, एक लिब्रेऑफिस राइटर फाइल एक्सटेंशन क्या है? मीन्स लिब्रेऑफिस राइटर का फाइल एक्सटेंशन क्या है, ठीक है, लिब्रेऑफिस राइटर का फाइल एक्सटेंशन आपको बताना है। तो लिब्रेऑफिस में लिब्रेऑफिस राइटर का जो फाइल एक्सटेंशन होता है वो होता है .odt, option number पहला हो जाएगा ODT होता है। RTGS का फुल फॉर्म क्या होता है, पूरा रूप क्या होता है? RTGS का फुल फॉर्म आपको बताना है।
RTGS का मतलब होता है real time gross settlement, option number B हो जाएगा, real time gross settlement RTGS का फुल फॉर्म होता है। क्रिप्टोग्राफी क्या है? यह हमारे डेटा को सुरक्षित रखता है, डाटा को सीक्रेट कोड में बदल देता है। इसका इस्तेमाल ईमेल, डेबिट कार्ड व क्रेडिट कार्ड में होता है, या उपरोक्त सभी। तो क्रिप्टोग्राफी क्या है आपको ये बताना है, कौन सा यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा डी ऑप्शन आपका, ठीक है, उपरोक्त सभी ऑप्शन आपके सही हैं, सो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ई कॉमर्स क्या है? अंतर्राष्ट्रीय सामान को खरीदना व बेचना, प्रोडक्ट्स व सर्विस को इंटरनेट द्वारा खरीदना व बेचना, कंप्यूटर के द्वारा सामान को खरीदना व बेचना, इलेक्ट्रॉनिक सामान को खरीदना व बेचना। ई कॉमर्स क्या है? तो यहाँ पर इसका सिंपल सा जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रोडक्ट व सर्विस को इंटरनेट द्वारा खरीदना या बेचना ही ई कॉमर्स कहलाता है। ठीक है, प्रोडक्ट व सर्विस को इंटरनेट द्वारा खरीदना या बेचना क्या कहलाता है? ई कॉमर्स कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पिन का पूरा रूप क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है? ठीक है, तो पिन का फुल फॉर्म आप सभी को बताना है। पिन का फुल फॉर्म क्या होता है? पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर हो जाएगा, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। अगली स्लाइड पर जाने की शॉर्टकट की क्या होती है? अगली स्लाइड पर जाने की शॉर्टकट की आपको बतानी है। अगली स्लाइड पर अगर आप जाना चाहते हैं तो कौन सी शॉर्टकट कुंजी आपको प्रेस करनी होती है? Page down. और अगर आपको प्रीवियस स्लाइड पर जाना है तो पेज अप आपको प्रेस करना पड़ता है। लिब्रेऑफिस में कट करने की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? कट करने की शॉर्टकट कुंजी आपको बतानी है। बहुत ही सिंपल है, कंट्रोल एक्स से हम कट कर सकते हैं और कंट्रोल सी से कॉपी कर सकते हैं, तो यहाँ पर कंट्रोल एक्स हो जाएगा। B2B का फुल फॉर्म क्या होता है? What is the full form of B2B? B2B का पूरा नाम आप सभी बताएंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा business to business. B2B का मतलब होता है business to business. LibreOffice Impress में मास्टर स्लाइड फंक्शन किस मेनू में मिलता है? मास्टर स्लाइड फंक्शन किस मेनू में मिलता है? बताइए 21 का कौन सा जवाब होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा slide, option number B, slide menu में। ठीक है, लिब्रेऑफिस इंप्रेस में मास्टर स्लाइड का ऑप्शन कहाँ मिलेगा? स्लाइड मेनू में। प्रेषक को वापस लौट आने वाला मेल क्या कहलाता है? प्रेषक को वापस लौट आने वाला मेल क्या कहलाएगा? तो उसे बाउंस मेल कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा bounce mail. Integrated circuit chip का विकास किसने किया था? मीन्स आईसी का विकास किसके द्वारा किया गया?
तो आंसर हो जाएगा JS Kilby के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट। और यहाँ पर आपको बताना है टेलीग्राम निम्न में से किसका उदाहरण है? टेलीग्राम किसका एक एग्जाम्पल है? तो आंसर हो जाएगा इंस्टेंट मैसेजिंग का, ठीक है, IM यानी कि इंस्टेंट मैसेजिंग का एक एग्जाम्पल है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। किस पीढ़ी के कंप्यूटर आकार में सबसे बड़े होते हैं? किस पीढ़ी के, किस जनरेशन के कंप्यूटर आकार में सबसे बड़े होते हैं? प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ पर हो जाएगा फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर आकाश में बड़े हुआ करते थे, ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा फर्स्ट जनरेशन, ठीक है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास बस यहीं तक रहेगी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को क्लास पसंद आई होगी और जिन बच्चों का आगे एग्जाम होने वाला है आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. जो भी प्रश्न आपको आपके एग्जाम में याद रहे हमें अवश्य भेजें। प्रश्न आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं 9452299436 पर, या फिर हमें मेल कर सकते हैं info.cccwifistudy@gmail.com पर, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपको अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट, बाय बाय।